जैसे ही सिस्टम रिफ्रेश हो जाएगा, आप भी अपने अकाउंट्स बना पाएँगे, जो लोग अभी बाहर हो चुके हैं Ecosystem से। उन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, कुछ ज़्यादा नहीं है, कुछ बीस, पच्चीस, तीस अकाउंट होंगे या फिर जो भी होंगे। तो आपको एक ही करना है कि आपको भी वेट करना है, आप सपोर्ट को एक बार टिकट रेस कर दीजिए आपके ओ फाउंडर के अकाउंट से, उसके बाद आप छेड़छाड़ मत करिए, आप वेट करिए, ये बाय डिफ़ॉल्ट सिस्टम की तरफ़ से ही इन चीज़ों को ठीक किया जाएगा। अगर नहीं ठीक किया जाता है तो उसके बाद फिर आप एक टिकट रेस कर सकते हैं दस दिनों में, पंद्रह दिनों में। बट मुझे ऐसे लगता है कि दो से तीन दिनों में आने वाले दस तारीख के पहले पहले जो लोग अपने Ecosystem से बाहर हो चुके हैं वो एंटर हो जाएँगे। यहाँ पे पैनिक होने की, घबराने की या फिर परेशान होने की यहाँ पे कोई बात नहीं है। तो ये एक ज़रूरी बात थी जो आपसे मैं कहना चाह रहा था। अभी हम बात करते हैं इंटरनेट की, हम बात करते हैं एक्सेस की। इंटरनेट पर जब हम एक्सेस लेना चाहते हैं, किसी वेबसाइट पे जाना चाहते हैं, तो सबसे ज़रूरी क्या होता है हमारी इंटरनेट स्पीड। हमारी इंटरनेट स्पीड कैसी है उस पर सारी चीज़ें डिपेंड होती है। अगर आप अच्छी इंटरनेट स्पीड में हो, आपका जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है वो अच्छी स्पीड आपको दे रहा है, तो आप इजीली एक्सेस कर पाते हैं किसी भी वेबसाइट पर। दूसरी जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है हमारे डिवाइसेस के कॉन्फ़िगरेशन। मीन्स हमारा जो डिवाइस है, हम अगर मोबाइल से किसी वेब पेज को अगर हम एक्सेस करना चाह रहे हैं या फिर लैपटॉप या डेस्कटॉप के थ्रू करना चाहते हैं, तो उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है, उसका प्रोसेसर कैसा है, वो जो हम कौन से जनरेशन का वहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, विंडोज़ हम कौन से यूज़ कर रहे हैं, अगर विंडोज़ के थ्रू होते हैं, अगर एंड्रॉइड के थ्रू होते हैं तो एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन है या ओल्ड वर्जन हम यूज़ कर रहे हैं, हमारी रैम कितनी है, दो जीबी है, चार जीबी है, छह जीबी है, आठ जीबी है, सोलह जीबी, कितनी जीबी हमारी रैम है, प्रोसेसर कौन सा है हमारा, कोर आई थ्री है, कोर आई फाइव है, कोर आई सेवन है, राइजन फाइव है, राइजन थ्री है, कौन सा है, उस पर डिपेंड करता है कि हम इंटरनेट पर कितनी जल्दी हम उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये जरूरी चीजें हैं इंटरनेट पर एक्सेस करने के लिए। तीसरी बात कि जो वेब पेज अपलोड हुआ है, क्या वो वेब वेब पेज बहुत लाइट वेट है? अगर कोई वेब पेज बहुत ज्यादा लाइट वेट है तो सॉरी, मैं एक्चुअली फोन से जुड़ा हूँ तो कॉल्स और मैसेजेस कंटिन्यूसली आ रहे हैं, माफी चाहता हूँ आप सभी से। जो हम वेब पेज पे जा रहे हैं, हम जिस वेबसाइट पे जा रहे हैं, क्या वो वेबसाइट ऑलरेडी लाइट वेट है, उनकी जो थीम है उस वेबसाइट की उसे लाइट वेट बनाया गया है, वहाँ पे जो फोटोज हैं, यहाँ पे वहाँ पे जो डेटा है, कुछ वीडियोस हो सकते हैं, कुछ प्रोडक्ट की वीडियोस हो सकते हैं, कुछ भी, वो वहाँ पे वो कितने लाइट वेट में डाला गया है उस पर डिपेंड करता है। और वेबसाइट की जो स्पीड होती है, जिस वेबसाइट पे इमेजेस होते हैं या फिर इमेजेस अपलोड किए जाते हैं, तो उस इमेजेस के इमेज साइज पे इमेज साइज़ पे साइज़ पे भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड होती हैं कि वहाँ पे इमेजेस कैसे दिए गए हैं। उस वजह से भी वो वेबसाइट स्पीड नहीं लेती और हम सोचते हैं कि हम इस वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो बहुत सारी ये चीज़ें होती हैं जिसके थ्रू हम इंटरनेट को बहुत बार एक्सेस नहीं कर सकते हैं। हमें क्या करना चाहिए कि हम इजीली इंटरनेट को एक्सेस करें। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि आप आपका इंटरनेट जो स्पीड है या फिर इंटरनेट कनेक्शन है उसे चेक करिए कि आप एक प्रॉपर इंटरनेट कनेक्टिविटी में हो, ये हमें चेक करना ज़रूरी है। उसके बाद हमारा जो डिवाइसेस है, हमारे पास जो डिवाइस है हम यूज़ कर रहे हैं, उसकी रैम कौन सी है, उसका प्रोसेसर हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं, वो भी एक चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर आपका रैम और प्रोसेसर स्लो है तो चल जाएगा, बट आपके मोबाइल में बहुत अगर स्पेस यानी मोबाइल में मोबाइल ऐसा है कि उसमें बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, पूरा मोबाइल भर चुका है, वहाँ पे बहुत सारे इमेजेस आपने रखे हैं, बहुत सारे वीडियोस वहाँ पे हैं और मोबाइल आपका रन होने में बहुत समय ले रहा है, प्रोसेसिंग होने में बहुत समय ले रहा है, बूटिंग उसका होता नहीं है जल्दी, जब हम स्टार्ट करते हैं तो बहुत समय लेता है स्टार्ट करने में। तो आप ये करें कि आपके मोबाइल का जो स्पेस है उसे जितना आप खाली रखेंगे उतना आपका मोबाइल स्पीड लेगा, उतना आप इंटरनेट को एक्सेस कर पाएँगे। तो आपके मोबाइल में अगर ऐसी चीजें जो वहाँ पे बहुत सारे इमेजेस यहाँ पे बहुत सारी वीडियो फाइल्स हैं, तो उसका आप बैकअप ले लें। आप बैकअप कहाँ ले सकते हैं, तो आप वहाँ उसका बैकअप जो है ये आप गूगल ड्राइव पर बैकअप ले सकते हैं, आप कोई मेमोरी कार्ड उसमें डाल सकते हैं, या फिर किसी कंप्यूटर से कनेक्ट करके उस कंप्यूटर में बैकअप ले सकते हैं। सबसे बढ़िया ऑप्शन होगा आप गूगल ड्राइव में जहाँ पर वो जो आपका फोटो और वीडियो का डेटा है उसका बैकअप ले ले। अगर आपके पास सोलह जीबी स्पेस है, आपके पास ट्वेंटी जीबी स्पेस है, आपके पास जो भी स्पेस है उसको जितना हो सके उतना खाली रखें, क्योंकि जितनी स्पेस होती है हमारे हार्ड ड्राइव में, क्योंकि मोबाइल में भी हमारा एक हार्ड ड्राइव होता है और लैपटॉप में तो हार्ड ड्राइव होता है, मोबाइल में भी जहाँ पे हम सारी चीजें स्टोर करते हैं वो भी एक हार्ड ड्राइव के थ्रू ही होता है। जितना हार्ड ड्राइव आपका खाली रहेगा, मीन्स आपके पास अगर एग्जाम्पल दस जीबी का स्पेस है, उसमें से एट जीबी एटलीस्ट आपके पास खाली होना चाहिए, एट जीबी या सेवन जीबी आपके पास खाली होना चाहिए, यानी सेवेंटी परसेंट तक आपका स्पेस खाली होना चाहिए, तब जाके इंटरनेट को आप प्रॉपर एक्सेस कर पाएँगे, क्योंकि आपके मोबाइल की स्पीड बढ़ जाएगी। क्योंकि आपके मोबाइल की स्पीड होनी भी जरूरी है जब हम इंटरनेट को एक्सेस करना चाहते हैं। सेम चीजें लैपटॉप के साथ या फिर सेम चीजें डेस्कटॉप के साथ भी होती हैं। डेस्कटॉप पे अगर आपकी वन टीबी की वेब कोई हार्ड ड्राइव है और उसमें नाइन हंड्रेड जीबी तक डेटा ऑलरेडी स्टोर है और वन हंड्रेड जीबी या फिर फिफ्टी जीबी ही आपको स्पेस मिल रही है उस वेबसाइट, उस पर्टिकुलर लैपटॉप को रन करने में, तो वहां पे भी लैपटॉप या फिर आपकी जो मशीन है वो स्लो हो जाती है।
ये एक सबसे ज़रूरी बात है। तीसरी बात, आप जिस वेबसाइट पर जा रहे हो देखिए कि वो वेबसाइट अपलोड होने में कितना समय ले रही है। और उसके बाद आपके मोबाइल के स्पेस को आप थोड़ा सा कम करके वाप, वापस से देखिए कि अब वो कितना समय ले रही है। तो जो वेबसाइट थोड़ी हेवी होती है बट हमारे डिवाइसेस अगर थोड़े फास्ट वर्क करते हैं तो उस वेबसाइट तक भी हम पहुँच पहुँच सकते हैं इजीली। अब ये सारी हम बातें यहाँ पे क्यों कर रहे हैं, हम एक्सेस की बातें क्यों कर रहे हैं, इंटरनेट की बातें क्यों रहे क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये मैं अवेयर करना चाह रहा हूँ आपको कल के लिए। कल के लिए मीन्स मैं ओ कनेक्ट के लिए अवेयर कर रहा हूँ आपको, क्योंकि ओ कनेक्ट में लास्ट टाइम जो इशू आए थे उसमें इशू आए थे कि बहुत सारे जो हमारे पास डिवाइसेस हैं, स्पेशली इंडिया में बहुत सारे लोगों के पास जो मोबाइल फोन है, वो मोबाइल फोन ऑलरेडी उनका जो स्टोरेज है पूरी तरह से फुल हो चुका होता है, तो वहाँ पे स्पेस ही नहीं होती है कि वो फोन प्रॉपर तरीके से रन कर पाए। या फिर जो मेम हमारी जो मेमोरी होती है, जो रैम होती है हमारी, रैम हमारी दो जीबी फोर जीबी के आसपास बहुत सारे लोगों के पास रैम होती है और प्रोसेसर भी हमारा स्लो होता है, तो उस वजह से भी हमें एक्सेस नहीं मिल पा रहा था। बट ये जो इशू है ना, ये इशू अभी टेक्निकल टीम उस पर ही वर्क कर रही थी कि कम से कम कॉन्फ़िगरेशन के डिवाइसेस को हम ओ कनेक्ट के साथ किस तरह से कनेक्ट कर पाए, क्योंकि ओ कनेक्ट जो है ना, O connect four K resolution audio video quality के साथ लॉन्च होने वाला एक प्रोडक्ट है और ये एआई टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोडक्ट होने के बाद ये टेक्नोलॉजी नहीं है और पूरा प्रोडक्ट फ्रेश है। तो मार्केट को मार्केट में अभी कौन से डिवाइसेस हैं, कौन से आ, कितने कॉन्फ़िगरेशन के मोबाइल्स हैं, इसको जज करने में थोड़ा सा समय लगा ओ कनेक्ट को, इस वजह से वो डिवाइसेस कनेक्ट नहीं हो, हो पाए और ये दिक्कत हमें कल भी आ सकती है, कल भी हम इस प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं। दूसरी बात, एक्सेस की हम बात करेंगे कि एक्सेस किन्हें किन्हें मिल सकता है, किन लोगों को एक्सेस मिल सकता है। देखिए 1.4 मिलियन हम फाउंडर हैं, 14 लाख फाउंडर हैं, और जब ओ कनेक्ट आएगा तो ज्यादा से ज्यादा लोग ट्राई करेंगे कि ओ कनेक्ट को हम ज्वाइन करें। जूम पे अगर आप देखेंगे तो इंटरनेशनल जो वेबिनार सभी होते हैं तो 20,000 की रूम कैपेसिटी अभी फुल हो जाती है और बहुत सारे लोग वेटिंग में होते हैं वहां पर। और अब अगर ओ कनेक्ट की हम बात करें, 60,000 कैपेसिटी के साथ भी कंपनी अपना एक मीटिंग लॉन्च करती है कल, और, और बहुत सारे लोग उसको ज्वाइन करना चाहते हैं, तो कंपनी 14 मिलियन सॉरी 1.4 मिलियन लोग या फिर 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख लोगों को तो एक्सेस नहीं मिलेगा वन टाइम, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अभी हम बीटा टेस्टिंग मोड से थोड़ा सा अप हो रहे हैं, बीटा टेस्टिंग भी हमारा अभी चल रहा है, बट अभी हम चाह रहे हैं कि प्रॉपर तरीके से ये टूल लॉन्च ही हो जाए। तो इस टूल के साथ जो एक्सेस मिलेंगे, मे भी मुझे ऐसे लगता है फिफ्टी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड के एक्सेस मिलेंगे और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो वो जिन्हें एक्सेस नहीं मिलेगा, वो ज्वाइन नहीं कर पाएंगे वो कनेक्ट। अगर आप ओ कनेक्ट ज्वाइन नहीं करते हैं तो सिंपली इस बात को समझिएगा कि यहाँ पे ओ कनेक्ट में कोई बग नहीं है या फिर ओ कनेक्ट में कोई फॉल्ट नहीं है। ओ कनेक्ट की तरफ से सिर्फ लिमिटेड एक्सेस दिए गए हैं, फोर्टी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड या वन लाख की भी कैपेसिटी हो सकती है और हमें कल पता चलेगी।
तो इस बात को लेकर पैनिक मत होइएगा कि हम ओ कनेक्ट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। और क्या होता है कि जब एक्सेस नहीं कर पाएँगे आप तो फिर हम एक दूसरे को फ़ोन करना शुरू करते हैं, एक दूसरे के साथ बात करना शुरू करते हैं, अरे यार आप एंटर हो चुके हैं क्या, मुझे नहीं एंटर होने में मुझे परेशानी हो रही है क्या, मैं नहीं हो पा रहा हूँ, और अपने आप में परेशान होते हैं। अगर आप इजीली एंटर हो जाते हैं तो समझ लीजिए आपको एक्सेस मिल चुका है। अगर वो दो बार तीन बार ट्राई करने के बाद भी अगर आपको एक्सेस नहीं मिलता है, आप एंटर नहीं हो पाते हो, तो समझ लीजिए आपको एक्सेस नहीं किया गया है। तो उस वक्त आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, उस वक्त परेशान होने की जरूरत नहीं है और नाराज होने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये रैंडमली होगा। ऐसा कुछ ऐसा नहीं होगा कि गिने चुने लोगों को या फिर किसी का चेहरा या किसी का नाम देख के एक्सेस किया जाएगा। जिसको एक्सेस मिला उसको मिला। मैं उस दिन आ, मेरा मेरा जो कंप्यूटर सिस्टम आप देखेंगे तो हाई कॉन्फ़िगरेशन मैं लैपटॉप डिवाइस यूज करता हूँ।